याद करिए, यदेष जब विदेषी आकरांताओं से आहत हो रहा था उस समय, उस काल खंड में तुल्सी दाजजी ने रामचरितर माध्यम से जन चेत्ना को गाउं गाउं में जाकरू करने का काम किया था राम लिलाओं का मंचन किया था राम लिलाओं के माद्देम से उन्होंने एक एक गाउं को जोड़ने का काम किया था आज भी गाउं गाउं में राम लिलाओं का विजन बिना किसी सरकार की आस्त्रित हो करके आम जन माइनस करता है उसी सरदा वहाँ के साथ सभी पातरुशी गाओं के नौजवान बनते उनके अंदर कला एक नय रूप में देखने को मिलती है संबाद की अपनी एक सेली वहां गाओं के अंदर अलग अस्तर पर देखने को मिलती है गाओं में समाजिक सदभाव उस्तापित होता है सनातन धर्म के मुल्य मुझ्बूत होते है और उस समय तुलसी दाज़ी को भी तमाम पर रोवन आई थी बहुत सारे लोग उने कहा तुलसी दाज़ी को क्या आप भी बादसा के दरवार में आईए आपको भी नौरतन शेलोग सम्मानित करेंगे उन्होंने कहा कौन बादसा कहा रे राजा भारत का उन्होंने कहा नहीं भारत का एक ही राजा है और राम है और भारत की राम दिलाओं में आज भी आज भी यह मंत्र और यह नारा गोस्ता है बोले राजा राम चंदर की जै की बात ये तुलसी दाज़ी ने उस काल खंड में दिया था नारा उन्होंने कहता नहीं भारत का एक ही राजा है वा क्यों राम है राम के लावा कोई दूसर राजा नहीं हो सकता ये है एक संथ की निर्विक्ता याद रखना जो मैंने कहा लीक से हट कर कि जब भी हम काम करेंगे वहा विसिष्ट होगा लोगों को आकरसित करेगा लोगों के लिए पिनादाई बनेगा प्रवसिर राम की कथा इसके बारे में हमारे सामने नहीं कुछ धन प्रस्तुत करती